हेलो नमस्कार, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस video में। जी आप जानेंगे अपने शहर, अपने गांव, अपने कस्बे की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट। जी अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस video को देख रहे हैं तो video पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस video को शेयर ज़रूर करें। जी आपको बता दें, अगर आप हरियाणा जिले की मौसम की ताज़ा अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ TR NEWS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी आपको बता दें, रेवाड़ी में घना कोहरा और कड़ाके की ठंड, हल्की बारिश होने की संभावना, आधा डिग्री बढ़ा न्यूनतम तापमान, सरसों की फसल में सफेद रोली का प्रकोप। जी हाँ, हरियाणा के रेवाड़ी जिले में शुक्रवार को कड़ाके की ठंड पड़ी और सुबह के समय घना कोहरा दिखाई दिया। सुबह आठ बजे तक दृश्यता बीस मीटर से भी कम रही, जिसकी वजह से वाहन चालकों को काफ़ी परेशानी हुई। इसके साथ ही शीतलहर ने लोगों को ठिठुरा दिया। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आज सुबह से मौसम फिर बदलेगा, हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है। साथ ही मौसम में लगातार हो रहे बदलाव के कारण सरसों की फसल में सफेद रोली का प्रकोप शुरू हो गया है। दरअसल आधा डिग्री की बढ़ोतरी के साथ शुक्रवार को न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सुबह के समय घना कोहरे की वजह से दृश्यता बेहद कम दिखाई दी। चालक हेडलाइट जलाकर वाहन चलाते दिखे। कम दृश्यता के चलते वाहनों की रफ्तार भी कम रही। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से हवा में बदलाव व उत्तर पश्चिम, दक्षिण व पूर्वी हो गया है। इसके चलते ज्यादातर क्षेत्रों में 22 जनवरी रात और तेईस जनवरी को हवा चलने और गरज चमक के साथ कहीं कहीं हल्की आंशिक बादलवाई होने के साथ साथ हल्की बारिश होने की भी संभावना जताई जा रही है। सलाह से करें फसलों का उपचार। इस बार रेवाड़ी में सरसों का रकबा बढ़ा है। अब तक सरसों की फसल भी अच्छी है, लेकिन इस सप्ताह से बादल छाने और कोहरे की वजह से सरसों की फसल में सफेद रोली का प्रकोप शुरू हो गया है। किसानों को अपने खेत का भ्रमण करके निरीक्षण करते रहना चाहिए। चौधरी चरण सिंह क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र बावल के क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र के निर्देशक डॉक्टर धर्मवीर यादव ने बताया है कि 22 और 23 जनवरी को हल्की होने वाली बारिश की संभावना है, इसलिए मौसम में नमी बढ़ने और फसलों को बीमारियों का उपचार कृषि विशेषज्ञों से ही करना चाहिए। पादप रोग विशेषज्ञ डॉक्टर नरेश कुमार यादव ने बताया कि यदि पत्तों के निचली सतह पर सफेद फफोले दिखाई देते हैं तो यह सफेद रोली के लक्षण हैं। यह फफोले बड़े धब्बों का रूप धारण कर लेते हैं। इस रोग का आक्रमण फूलों पर भी होता है, जिससे फूलों वाला भाग टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। यदि छोटी अवस्था में यह रोग लग जाए तो फालियां नहीं लगती और पूरा पौधा बौना रह जाता है। पछेती फसल में यह रोग अधिक लगता है। यदि इस प्रकार के लक्षण खेत में सरसों की फसल पर दिखाई दें तो मैनकोजेब थाइडे ने पैंतालीस पाँच सौ ग्राम यदि प्रति एकड़ पानी में घोलकर बनाकर छिड़काव कर यह रोग नियंत्रण पर पाया जा सकता है। जी हाँ, ये थी हरियाणा से जुड़ी मौसम की ताज़ा अपडेट। मिलते हैं आप सभी को अगले video में, तब तक TR NEWS के साथ बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, जय हिंद, जय।